राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का स्वागत है radhekrishnabhakti में। आप सभी को आने वाली शारदीय नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज के इस वीडियो में हम नवरात्रि पूजा की सामग्री देखेंगे। पूजा के लिए हमें कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होगी वो सभी सामग्री मैं आपको आज की इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ। तो देखिए, सबसे पहले पूजा करने के लिए आप चौकी ले लें। चौकी आप अपने हिसाब से बड़ी या फिर छोटी ले सकते हैं। चौकी पे बिछाने के लिए हम लाल रंग का वस्त्र ले लेंगे, क्योंकि माता रानी की पूजा में लाल रंग का ही प्रयोग किया जाता है। अब देखिए, आपके पास माता रानी के जो भी स्वरूप की फ़ोटो है, आप पूजा करने के लिए वो फ़ोटो ले लें। और देखिए, अगर आपके पास माता रानी की मूर्ति है तो आप पूजा के लिए मूर्ति भी ले सकते हैं। इसके बाद देखिए, अगर आपके पास माता रानी की ब्रास की मूर्ति है तो आप नवरात्रि के पहले दिन उनको पंचामृत से स्नान करा के स्थापना करें। इसके बाद आप पूजा करें। अब देखिए, कलश स्थापना करने के लिए हम कलश ले लेंगे। कलश आप मिट्टी के, तांबे के या पीतल के भी ले सकते हैं। कलश में लगाने के लिए हम आम के या फिर अशोक के पांच पत्ते ले लेंगे। अब हम एक पात्र में चावल भर के ले लेंगे कलश पे रखने के लिए। इसके बाद देखिए, कलश में डालने के लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए। तो हमें एक हल्दी की गांठ, सुपारी, अक्षत, सिक्का, इसके साथ ही हमें फूल वाला लौंग और इलायची चाहिए। तो ये सभी सामग्री हमें कलश में डालने के लिए चाहिए। इसके बाद देखिए, हम एक नारियल लेंगे। नारियल आप पहले हिला के देख लें, पानी वाला नारियल हमें लेना है। नारियल पे लपेटने के लिए हम चुनरी ले लेंगे। अगर आपके पास चुनरी नहीं है तो आप नारियल पे कलावा भी लपेट सकते हैं। अब देखिए, अगर आप नवरात्रि में ज्वारे बोते हैं तो आप मिट्टी के इस तरह के कुंड ले लें, उस पर चंदन रोली से तिलक करके उसको सजा लें, उसमें शुद्ध मिट्टी भर लें। इसके बाद उसमें आप जौ या फिर गेहूं जो भी आपके यहाँ बोया जाता है आप उसे बो लें। अब देखिए, गणेश जी की स्थापना करने के लिए हम गणेश जी की मूर्ति ले लेंगे। आप गणेश जी की मूर्ति ले लें या फिर आप सुपारी स्वरूप में भी गणेश जी को बना के पूजा कर सकते हैं। अब देखिए, मैंने यहाँ पे पूजा की सभी सामग्री ले ली है। तो चलिए हम देखते हैं कि हमें पूजा के लिए क्या-क्या चाहिए। तो गणेश जी को तिलक करने के लिए हम चंदन लेंगे, माता रानी को तिलक करने के लिए हम रोली लेंगे। इसके साथ ही माता रानी के लिए हम सिंदूर ले लेंगे। वस्त्र रूपी सभी को अर्पित करने के लिए हम कलावा लेंगे। गणेश जी के लिए हम जनेऊ ले लेंगे। इसके बाद देखिए, पूरे हमें नौ दिन आरती करनी है तो आप उसके हिसाब से कपूर ले लें। कलश में डालने के लिए हम गंगा जल ले लेंगे। इसके बाद देखिए, हमें धूप लेना है, साथ ही हम एक दिया ले लेंगे। दिया को आप पहले अच्छे से साफ कर लें। रोज़ दिया जलाने के लिए आप एक दिया ले लें। इसके साथ ही देखिए, हम रुई की बत्ती ले लेंगे। तो आप नौ दिन के हिसाब से रुई की बत्ती ले लें।
हम माचिस ले लेंगे। इसके बाद हम अक्षत लेंगे। तो अक्षत आप ज़्यादा लें क्योंकि कलश स्थापना के लिए भी चाहिए। हम एक लोटा शुद्ध जल ले लेंगे। इसके बाद देखिए हम लौंग लेंगे। तो लौंग आप ज़्यादा ही लें क्योंकि हमें लौंग और इलायची का माता रानी को भोग लगाना है, तो उसके हिसाब से आप ले लें। अब देखिए हमें सुपारी लेना है। अगर आप नौग्रह या षोडश मातृका बनाते हैं तो उसके लिए आपको सुपारी की आवश्यकता होगी। अब देखिए अगर आप अखंड दिया जलाते हैं तो उसके लिए आप मिट्टी के बड़े दिए ले लें या फिर आप धातु के दिए भी ले सकते हैं। इसके साथ ही आपको एक बत्ती लेनी है। बत्ती आप मार्केट से भी बनी बनाई ला सकते हैं या फिर आप कलावा से भी बत्ती बना के ले सकते हैं। तो ये हमारी पूजा की सामग्री हो गई। इसके साथ देखिए नवरात्रि में डेली पाठ करने के लिए आप दुर्गा सप्तशती या नवरात्रि की कथा की बुक भी ले सकते हैं। इसके साथ ही देखिए रोज़ दीपक जलाने के लिए हम घी या फिर तिल का तेल ले लेंगे। अब माता रानी को अर्पित करने के लिए हम श्रृंगार की सामग्री लेंगे। श्रृंगार की सामग्री आप पाँच, सात या सोलह श्रृंगार की सामग्री भी ले सकते हैं। इसके साथ ही हम माता रानी के लिए चुनरी लेंगे, तो चुनरी आप ज़रूर से ले लें। अब देखिए नवरात्रि में हवन का विशेष महत्व है, तो हवन करने के लिए हम मिट्टी के इस तरह के हवन कुंड ले लेंगे। इसके साथ ही हम गाय के उपले ले लेंगे। और देखिए अगर आप हवन सामग्री से हवन करते हैं तो आप हवन सामग्री भी ले लें। ये हमारी हवन की सामग्री हो गई। अब देखिए माता रानी को रोज़ भोग लगाने के लिए हम बतासे लेंगे। बतासे आप ज़रूर से ले लें। इसके साथ ही आप ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, कटी हुई मिश्री ले सकते हैं, कोई फल ले सकते हैं या फिर आप इस तरह के पैकेट वाले लड्डू भी ले सकते हैं। और देखिए पान के पत्ते आपको ज़रूर लेने हैं क्योंकि नवरात्रि के पहले दिन और लास्ट के दिन हम माता रानी को पान पे भोग लगाते हैं। इसके साथ ही देखिए आप कुछ फूल ले लें, जो भी आपको फूल आसानी से मिल जाए आप वो पूजा के लिए फूल ले लें। तो देखिए ये हमारी नवरात्रि पूजा की संपूर्ण सामग्री है जो हमें पूजा के लिए चाहिए होगी। तो आप अपने पूजा की सभी तैयारी कर लें ताकि आपको पूजा करने में कोई दिक्कत ना हो। और देखिए मैंने नवरात्रि पूजा की संपूर्ण सामग्री आपको आज की इस वीडियो में दिखाई है, तो आप अपने हिसाब से पूजा की तैयारी कर लें। अगर आपको नवरात्रि पूजा की ये सरल सामग्री की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल radhekrishnabhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।